Of garlic allium sativum. ये जो क्रॉप होती है, ये most probability short day crop होती है और इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो कूल इन्वायरमेंट रहना चाहिए, मॉइस्ट पीरियड रहना चाहिए, जिसके लिए ये जो बेटर ग्रोथ होती है उसके लिए वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो सोइल होती है वो वेल ड्रेनेज सोइल होनी चाहिए, ऑर्गेनिक मैटर से रिच होनी चाहिए और जो पीएच होती है ऑलमोस्ट सिक्स टू सेवन के अप्रोक्सीमेटली आइडियल मानी जाती है इसके लिए। अगर इसके अंदर एक्सट्रीम सोइल कंडीशन है एसिडिक के अंदर या फिर हैवी सोइल है तो इसके लिए ये बिल्कुल भी सूटेबल नहीं रहेगी। जून, जुलाई और अक्टूबर, नवंबर दो ग्रोविंग सीजन माने जाते हैं इसके कल्टीवेशन के लिए। कल्टीवेशन के अंदर हम सबसे पहले वैरायटी का सिलेक्शन करना पड़ेगा। इसके अंदर क्लाइमेट के बेसिस पर वैरायटी का सिलेक्शन करते हैं, जैसे कि एक तो सॉफ्ट नेक garlic होता है, उसको मोस्ट प्रोबेबिलिटी वार्मर क्लाइमेट के अंदर हम ग्रो करवाते हैं। ये मोस्ट प्रोबेबिलिटी अगर स्टोरेज के बेसिस पे भी हमें करना है तो या फिर उसका स्टोर करके रखना है तो उसके लिए ये बेटर मानी जाती है। दूसरा है यहाँ पर hard neck garlic, most probability ये जो कूल इन्वायरमेंट होता है उसके लिए बेटर रहता है और इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो क्लव्स का साइज रहता है वो लार्जर रहता है। प्लांटिंग टाइम इसके अंदर जो मोस्ट प्रोबेबिलिटी ये आप कह सकते हैं दो तरीके से होता है इसके अंदर भी, जैसे कि वैरायटी दो तरीके से होती है वैसे इसके अंदर एक तो वार्मर के अंदर उसके अंदर क्या होता है मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो अर्ली स्प्रिंग टाइम होता है वो बेटर माना जाता है और जो विंटर सीजन होता है उसके अंदर विंटर की एंट्री से पहले ही हमें क्या करना है उसको ग्रो करवा देना है ताकि उसके ऊपर विंटर का ज़्यादा इफेक्ट ना पड़ने पाए, तो ये बेटर माना जाता है उसकी ग्रोथ के लिए। सोइल की प्रिपरेशन इसके अंदर क्या किया जाता है, सबसे पहले सोइल को जैसे प्लफिंग की जाती है, प्लफिंग के बाद क्या हो जाता है थोड़ी लूज हो जाती है सोइल, तो एरेशन वगैरह अच्छे से हुएगा। फिर उसके अंदर मोस्ट प्रॉपर्टी जो कंपोस्ट वगैरह है या एज्ड मैन्योर है उसकी फर्टिलिटी को इंक्रीज करने के लिए हम डाल देते हैं, ऑर्गेनिक मैटर को उसके अंदर प्लेंटी अमाउंट के अंदर डाला जाता है। तो नेक्स्ट क्या होता है क्लव की प्रिपरेशन। इसके अंदर जो garlic का बल्ब होता है उसको इंडिविजुअल क्लब्स के अंदर सेपरेट किया जाता है, लेकिन जो इंडिविजुअल क्लब्स होते हैं उनको सेपरेट करने के लिए ये ध्यान रखना चाहिए कि उसकी जो पेपरी स्किन होती है वो उससे रिमूव नहीं होने पाए। और दूसरा क्या होता है जो लार्जेस्ट और हेल्दीएस्ट क्लब्स रहते हैं मोस्ट प्रॉपर्टी हम उनको चूज करवाते हैं प्लांटिंग करवाने के लिए। फिर उसके बाद हम उनका चूज करने के बाद में हम क्या करवाते हैं प्लांटिंग करवाते हैं। प्लांटिंग करवाते वक्त ये ध्यान रखना चाहिए कि मोस्ट प्रोबेबिलिटी उसका जो पॉइंटेड एंड होता है या फेस होता है वो अप साइड रहेगा और जो फ्लैट एंड रहता है वो डाउन साइड या फिर सोइल के अंदर हम ग्रो करवाने के लिए रखते हैं। इसके अंदर अगर आप ज़्यादा रोज़ का ले रहे हो उसके अंदर या फॉर्मेशन ज़्यादा करवा रहे हो तो उसके अंदर दो फीट अपार्ट स्पेस रहना चाहिए या फिर डिपेंड करता है कि वैरायटी कैसे ले रहे हो उसके बेसिस पर उसका स्पेस मेंटेनेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि जो बल्ब की फॉर्मेशन होती है वो अच्छे से होने पाए। फिर इसके बाद में हम मल्चिंग करवाते हैं उसके अंदर। इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो स्ट्रो है या श्रेडेड लीव्स होती हैं उनकी लेयरिंग करवाते हैं सोइल के ऊपर, उनको स्प्रेस कर देते हैं फॉर्मेशन कर, और उसके उससे क्या हो जाती है अगर हम उनको स्प्रेड कर देते हैं इन श्रेडेड लीव्स को तो उसके बेसिस पे जो वीड होती है वो स्प्रेस्ड कंडीशन के अंदर चली जाती है, फॉर्मेशन नहीं करने पाते और जो मॉइस्चर कंडीशन होती है वो भी ईजी वे से लॉक हो जाता है और दूसरा जो टेम्परेचर होता है उसको भी रेगुलेट करने में हेल्प करवाती है। फिर उसके बाद हमने ये वाली फॉर्मेशन कर देती है तो उसके बाद हमें वाटरिंग का ध्यान रखना पड़ेगा।
मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो अर्ली स्टेजेज होती हैं उनके अंदर वाटरिंग का या फिर आप ये कह सकते हो मॉइस्ट इन्वायरमेंट रहना ही चाहिए उसके अंदर। अगर आपको ये दिखाई दे रहा है कि जो ऊपर वाली जो सोइल है वो ज़्यादा ड्राई हो गई है तो थोड़ा अच्छा खासा वाटर की अमाउंट देनी पड़ेगी। इसके अंदर ये नहीं होना चाहिए कि ज़्यादा वाटर कभी भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि जो garlic होता है उसको कभी भी सोगी सोइल होती है वो पसंद नहीं होती, तो वो वहाँ पर अच्छे से ग्रोथ करने नहीं पाएगा। Then fertilisation, उसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी बैलेंस फर्टिलाइज़र हम यूज करते हैं। और दूसरा इसके अंदर क्या होता है कि मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो भी फर्टिलाइज़र हम यूज़ करते हैं वो ज़्यादा हैवीली अमाउंट के अंदर नहीं डालना है, इसलिए हमने कहा कि बैलेंस फर्टिलाइज़र ही डालना, क्योंकि ज़्यादा अमाउंट इसके लिए इसको ज़्यादा सूट नहीं करने पाती है। बट जो थोड़ी बहुत न्यूट्रिशन क्वालिटी उसको हम दे देते हैं वो इसकी हेल्थ को और प्रमोट कर देती है, उसके अंदर बूस्टअप फॉर्मेशन करती है। स्कैपिंग, इसके अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो समर के टाइम हम ग्रो करवाते हैं हार्डनेक garlic वैरायटी होती है, उसके अंदर स्कैप्स की फॉर्मेशन होती है, या फिर आप ये कह सकते हो जो गर्ली फ्लावर स्टाल्क होते हैं, करली फ्लावर स्टाल्क होते हैं, उनकी फॉर्मेशन हो जाती है अर्ली समर के अंदर या फिर लेट समर के अंदर। तो उसको हम क्या कर देते हैं, उस स्केप्स को, स्केप्स बोलते हैं मोस्ट प्रोबेबिलिटी, उसको हम रिमूव कर देते हैं एक बार या दो बार, जितने भी टाइम अर्ली समर के अंदर फॉर्मेशन हो रही है या फिर लेट स्प्रिंग के अंदर फॉर्मेशन हो रही है, ताकि जो बल्ब का साइज है वो अच्छे से डेवलप होने पाए और उस न्यूट्रिशन सारा उसके पास में जाना पाए। और उस करली फ्लावर को हम रिमूव कर देते हैं तो उसके अंदर जो भी न्यूट्रिशन जा रहा था वो वहाँ से वेस्टेज नहीं रहेगी। तो इसलिए स्केपिंग करना उसके अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, जो इसके अंदर हार्ड नेक वैरायटी के अंदर मोस्ट प्रोबेबिलिटी आती है। Then उसके बाद में हमें हार्वेस्टिंग करनी है, क्योंकि अब वो प्रिपेयर हो गया है। मोस्ट प्रोबेबिलिटी हार्वेस्टिंग टाइम हम ये देखते हैं, या तो जो ऊपर वाली लीव्स होती है येलो हो जाती है या कम्प्लीटली ड्राई हो जाती है। मोस्ट प्रोबेबिलिटी जो mid to late summer season होता है, हार्ड नेक जो वैरायटी होती है तो उसके अंदर ये मोस्ट प्रोबेबिलिटी फॉर्मेशन हो जाती है। तो दूसरा हम क्या देखते हैं कि वो जो बल्ब की फॉर्मेशन हुई है उसके अंदर, या जो garlic बल्ब आप बोलते हो उसको ईजी वे से सोइल के अंदर से लिफ्ट अप करवाना पड़ता है। उसके बाद उसको अच्छे से क्लीन अप कर करके वहाँ पर वार्म एरिया के अंदर या फिर जहाँ से एयर का फ्लो अच्छे से होने पाए या ड्राई प्लेस के अंदर उसको हम स्टोर भी कर सकते हैं। स्टोर यहाँ करने से पहले हमें उसके अंदर जो टॉप्स और जो रूट सिस्टम रहता है उसको अच्छे से ट्रिमिंग कर देनी है और उसको फिर आप कूल या ड्राई लोकेशन के बेसिस पर जैसे भी आप स्टोर करना चाहते हो उसको एजी वे से स्टोर कर सकते हो। तो इस तरीके से कम्प्लीटली केयर के बाद में हमें वहाँ पर स्टोरेज को उसके लिए रखना है, जो कि क्या करता है एक लॉन्ग टाइम के लिए हमें उसके यूजेबल फॉर्म के अंदर प्रोवाइड करवाता है।